आज मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आप जानते हैं कि आप कौन हैं? क्या आपने जानने की कोशिश की कि मैं कौन हूं? हेलो, ध्यान से वचन सुनिए। आज का वचन थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आज का वचन आपके दिमाग की खिड़कियों को खोल देगा। क्या आपने कभी अपने से सवाल किया कि मैं कौन हूं? आपने अपने से सवाल किया है कि मेरा पिता मुझमें कौन है? Praise the Lord. आज मैं आपको उन चीजों से मिलवाऊंगा जिनको आप जानते हैं लेकिन आप उसका उपयोग नहीं करते हैं। वो सामर्थ जो आपको जीवन देता है, वो आपके अस्त्र शस्त्र जो परमेश्वर ने आपके लिए बनाए हैं, तो क्या ताकि आप उनके द्वारा सुरक्षा भी महसूस करें और आक्रमण भी कर सकें। Praise the Lord. आज मैं आपको मिलवाऊंगा। ध्यान से अपने बाइबल्स को खोलिए और जो नोटबुक्स आप लाए हैं उन पर लिखिए। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, बिना Bible बिना नोटबुक के आप कलीसिया मत आइए। कलीसिया में अगर आते हैं आप प्लीज नोटबुक लेकर आइए, ये आपके लिए अच्छा है, क्योंकि पूरा वीक जब आप बैठते हैं तो आप उस नोटबुक के साथ जब वो आप मैं, जो मैं आपको सिखाता हूं उसको आप रेफर कर सकते हैं। Praise the Lord, hallelujah. तो जल्दी से हम वचन पे जाएंगे। आज वचन बहुत हैं, इसलिए ध्यान से इन वचनों को समझिए और लिख लीजिए। हालेलुया। लूका तेरह का सोलह, लूका थर्टीन सिक्सटीन। आज इस वचन को हम समझने की कोशिश करेंगे, ये हमारा बेस है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। लूका थर्टीन सेवन सिक्सटीन पढ़िए बेटा, जल्दी पढ़िए।
तो क्या उचित न था कि यह स्त्री जो अब्राहम की बेटी है, जिसे शैतान ने अठारह वर्ष से बांध रखा था, सब्त के दिन इस बंधन से छुड़ाई जाती?
हाँ, यहां पर एक स्त्री का यीशु मसीह बखान कर रहे हैं कि ये स्त्री इब्राहिम के वंश से है और फिर भी 18 वर्ष तक शैतान ने इस पर कब्जा किया हुआ था। शैतान ने इसको बंधन में डाला हुआ था 18 साल से। यानी कि यीशु मसीह क्या बता रहे हैं कि ये जो स्त्री है ये इब्राहिम के वंश की है। अगर ये स्त्री इब्राहिम के वंश की है तो इब्राहिम की सारी आशीषें किसकी हैं? हालेलुया, उस स्त्री की हैं। तो उस, उस स्त्री को इब्राहिम की सारी आशीषें नहीं मिली और 18 साल से वो भोग रही है दुख। वो कुबड़ी है, वो आसमान को नहीं देख पा रही है।
प्रेज़ द लॉर्ड। 18 साल से शैतान ने उसे बंधन में क्यों डाल रखा है? यही आज सवाल है। यहां पर कितने लोग होंगे, कई लोग होंगे जो 20 साल से, 22 साल से, 5 साल से, 10 साल से प्रभु में होंगे, लेकिन क्या आप आजाद हैं? क्या आपको इब्राहिम की आशीषें मिल रही हैं? क्या आप इब्राहिम की आशीषों के साथ जिंदगी जी रहे हैं? नहीं। उस स्त्री को शैतान ने, यीशु मसीह कह रहे हैं कि शैतान ने 18 साल से इस स्त्री को पकड़ा हुआ था। 18 साल से इस स्त्री को पकड़ा हुआ था शैतान ने, और यीशु मसीह ने तरस खाकर उसको हटाया। अगर मैं इब्राहिम की संतान हूं तो इब्राहिम की सारी आशीषें मेरे लिए हैं। Bible कहती है, मैं नहीं कहता हूं, Bible कहती है कि इब्राहिम की सारी आशीषें मेरे साथ हैं। उत्पत्ति 12 का 2 और दो पढ़िए, 2 और 3 पढ़िए आप ध्यान से। आज मेरे संग एक एक वचन को देखने की कोशिश करिए पूरी तरीके से। अगर मैं इब्राहिम की संतान हूं, अगर मैं इब्राहिम के वंश से हूं, तो इब्राहिम के सारे प्रॉमिसेस मेरे प्रॉमिसेस हैं। बोलिए, इब्राहिम के सारे प्रॉमिसेस
इब्राहिम के सारे प्रॉमिसेस मेरे प्रॉमिसेस है,
मेरे प्रॉमिसेस हैं। सारी प्रतिज्ञाएं मेरी प्रतिज्ञाएं हैं।
सारी प्रतिज्ञाएं मेरी प्रतिज्ञाएं।
हालेलुया। पढ़िए बेटा।
और मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा
परमेश्वर जब इब्राहिम को लेकर आया उरिया से, तो वो बता रहा है, वो बोलता है कि मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊंगा
और तुझे आशीष दूंगा
और तुझे आशीष दूंगा, तेरा नाम महान करूंगा।
और तेरा नाम महान करूंगा।
Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah, Praise the Lord.
इसमें तकरीबन 6 आशीषें हैं, जिनमें से मैं आपको कुछ बताऊंगा, चंद बातें बताऊंगा कि वो क्या कहता है इब्राहिम को कि तुझे मैं आशीष दूंगा, तेरा नाम महान करूंगा और तुझे बढ़ाऊंगा
और तू और तू आशीष का मूल होगा।
और तू आशीष का मूल होगा। आपको पता है कि परमेश्वर ने हमको क्यों बचाया है? कभी आपने सोचा है कि यीशु मसीह ने हमको चुनकर हमें उद्धार क्यों दिया है? ताकि हम लोगों के लिए आशीष का कारण बने। हमें मांगने के लिए नहीं दिया है, हमें मांगने के लिए परमेश्वर ने नहीं चुना है, हमें मांगने के लिए परमेश्वर ने नहीं बचाया है। परमेश्वर ने आपको अपना पुत्र इसलिए नहीं बनाया है कि आप मांगें। परमेश्वर ने मुझे अपना पुत्र बनाया है ताकि मैं लोगों के लिए आशीष का कारण बनूं।
आमीन, आमीन।
ये समझने की कोशिश करिए आप। हमें इसलिए रचा है, हमें इसलिए छुड़ाया है ताकि मैं आशीष का कारण बनूं, मेरा नाम महान हो। तीसरा,
और जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा,
हाँ, जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा,
और जो तुझे कोसे उसे मैं शाप दूंगा,
और जो तुझे श्राप दे उसे मैं श्राप दूंगा,
और भूमंडल के सारे कुल तेरे द्वारा आशीष पाएंगे।
और भूमंडल के सारे कुल तेरे द्वारा आशीष पाएंगे। ये सारी आशीषें जो इब्राहिम को दी गई थी वो किसके ऊपर हैं? किसकी हैं? बोले, जोर से बोलिए, किसकी हैं?
हमारे ऊपर।
आमीन। यानी कि हमारा नाम बड़ा होगा, वो मुझे बढ़ाएगा, वो मुझे आशीष का मूल करेगा। जो मुझे आशीष देगा उसको वो आशीष देगा, जो मुझे श्राप देगा उसको वो श्राप देगा। हालेलुया।
हालेलुया।
कभी भी परमेश्वर के चुने हुए लोगों को कर्स मत देना, कभी भी परमेश्वर के चुने हुए लोगों के खिलाफ मत बोलना। Bible में लिखा हुआ है कि जो तुझे कोसेगा उसे मैं श्राप दूंगा। कभी भी परमेश्वर के चुने हुए लोगों को गलत मत बोलना, वो परमेश्वर का चुना हुआ है, माफी मांग लेना। मैं आपको बता रहा हूं, नहीं तो परमेश्वर श्राप देगा आपको। तो ये जो आशीष है किसके पास है? आमीन। क्या है? क्या आपका नाम महान हो रहा है? क्या आप बढ़ाए जा रहे हैं? क्या सारी आशीषें आपकी हैं? दुख की बात है कि मैं मसीह हूं, आप मसीह हैं, फिर भी आशीषों से रहित हैं। आप कलीसिया आते हैं, फिर भी सारी आशीषें जो इब्राहिम की हैं वो आपकी नहीं है। हाँ के ना? हेलो, हाँ के ना? ऐसा है ना? क्यों है? आज मैं उसी का जवाब दूंगा आपको मैं। क्यों है? क्योंकि वो जो शैतान है ना, जो स्वर्गीय स्थानों में विराजमान है और जो अधिकारी है, हालेलुया, और जो हमारे लिए युद्ध करता है। पढ़िए इफिसियों छह का बारह पढ़िए कि हमारा जो मल युद्ध है वो मांस और लहू से नहीं है। ध्यान रखिए, आप एक मसीह हैं। आपका जो युद्ध करने वाला है, जो आपका विरोधी है, वो एक आदमी नहीं है, वो शरीर में नहीं है। जो आपको युद्ध करता है, जो आपके जीवन में रुकावटें लेकर आता है, जो आपको हानि की तरफ लेकर जाता है, जो आपके जीवन में बीमारियां लेकर आता है, वो आदमी नहीं है, वो शरीर में नहीं है।
वो वो अधिकारी है, वो वो अंधकार की शक्तियां हैं जो आकाश में हैं, जो आपको दिखती नहीं है, जो आपको दिखती नहीं है। Praise the Lord, hallelujah. अभी आप एक सवाल कहें कि मैं तो मसीह हूं, मैं तो विश्वासी हूं, मेरा उद्धार हो चुका है, तो मैं बीमार क्यों होता हूं, मेरा एक्सीडेंट क्यों होता है? सवाल आता है ना मन में। मैं जब चर्च जाता हूं, मैं, मैं जब मसीह हूं तो मैं बीमार क्यों पड़ता हूं? क्यों मेरे जीवन में प्रॉब्लम्स आती हैं, क्यों? हालेलुया। आप लोग अपने आप पढ़िएगा, रोमियो आठ का उन्नीस बीस पढ़िएगा, उसमें आपको पता चलेगा ये जो धरती है ये अभी तक श्रापित है। हम श्राप से मुक्त हो चुके हैं। ध्यान से समझिए, ध्यान से समझने की कोशिश करिए, हम लोग श्राप से मुक्त हो चुके हैं। हेलो, हम लोग श्राप से मुक्त हो चुके हैं ये, लेकिन ये जो धरती है वो श्राप से मुक्त नहीं हुई है। और हम कहां चलते हैं? इस धरती पर। तो इस धरती की वजह से हम पर वो आती हैं, विपत्तियां आती हैं। इस धरती की वजह से हम पर संकट आते हैं। Praise the Lord. ध्यान दीजिए इस चीज को। हालेलुया। अब यहां प्रॉब्लम ये है, अब सवाल ये है कि इब्राहिम की सारी आशीषें मेरे जीवन में काम क्यों नहीं कर रही हैं? मैं जब इब्राहिम के वंश का हूं तो मेरे जीवन में इब्राहिम की आशीषें क्यों नहीं काम कर रही हैं? क्यों? क्योंकि शैतान ने उन आशीषों को रोका हुआ है। शैतान ने उन आशीषों को रोका हुआ है। शैतान दिन रात आपके जीवन में काम कर रहा है, दिन रात, दिन रात। शैतान आपके जीवन में दिन रात काम कर रहा है, उसने रोका हुआ है। Praise the Lord. प्रकाशित वाक्य अगर हम दे-, देखेंगे तो हम जानेंगे कि प्रकाशित वाक्य बारह का दस, प्रकाशित वाक्य बारह का दस पढ़िए जल्दी से।
फिर मैंने स्वर्ग से यह बड़ा शब्द आते हुए सुना, अब हमारे परमेश्वर का उद्धार और सामर्थ और राज्य और उसके मसीह का अधिकार प्रकट हुआ है, क्योंकि हमारे भाइयों पर दोष लगाने वाला जो रात दिन हमारे परमेश्वर के सामने उन पर दोष लगाया करता था, गिरा दिया गया है।
हाँ हाँ, हालेलुया।
हालेलुया।
शैतान को गिरा दिया है। प्रकाशित वाक्य में बताया गया है कि उसको गिरा दिया गया, अभी तक नहीं गिराया। हालेलुया। प्रकाशित वाक्य में बताया गया है कि वो गिरा दिया गया है। कौन गिरा दिया गया है? क्योंकि हमारे भाइयों पर दोष लगाने वाला जो रात दिन हमारे परमेश्वर के सामने उन पर दोष लगाता था, यानी कि शैतान जो है वो रात दिन आपके विरुद्ध काम कर रहा है, रात दिन काम कर रहा है। क्या आप रात दिन काम कर रहे हैं अपने लिए?
प्रॉब्लम यही है, शैतान आपके विरुद्ध रात दिन काम कर रहा है, लेकिन हम दिन दिन में ही कुछ मिनटों के लिए, कुछ पलों के लिए परमेश्वर को याद करते हैं और समझते हैं कि हम सुरक्षित हो गए हैं। नहीं, वो रात दिन काम कर रहा है तो हमें भी रात दिन काम करना है। हेलो, हमें भी रात दिन काम करना है। लूका अठारह का एक, हालेलुया। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि देखिए, जो परमेश्वर की आशीष है वो हमारे लिए है और परमेश्वर ने इसके लिए हमसे शपथ खाई है। ये सारी आशीषें हमारी हो सकती हैं, ये सारी आशीषें हमारे लिए हैं, लेकिन क्यों नहीं है? जैसे मैंने आपको बताया कि शैतान हमारे जीवन में काम कर रहा है। Praise the Lord. यीशु परमेश्वर ने शपथ खाई है हमारे लिए। इब्रानियों छह का चौदह अगर हम पढ़ेंगे तो उसमें दिखा होगा कि निश्चय ही मैं तुझे आशीष दूंगा, निश्चय ही मैं तुझे बढ़ाऊंगा। उसने अपनी शपथ खाई है। परमेश्वर ने अपनी शपथ खाई है कि मैं निश्चय ही तुझे आशीष दूंगा, मैं निश्चय ही तुझे बढ़ाऊंगा। Praise the Lord. किसने खाई है कसम? किसने खाई है कसम? परमेश्वर ने। हालेलुया। फिर भी ये काम क्यों नहीं हो रहा है? फिर भी काम क्यों नहीं हो रहा है? यानी कि उसने सारी आशीषें हमें दे दी हैं क्योंकि हम इब्राहिम के मूल हैं। फिर भी हमारे जीवन में वो काम क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हम कमजोर हैं, हम उस आशीषों को ले नहीं पा रहे हैं। Praise the Lord. आज मैं आपको बताऊंगा चार कारण हैं, चार तरीके मैं आपको बताऊंगा, जिसकी चार तरीके अगर आप यूज करेंगे तो आपके जीवन में इब्राहिम की सारी आशीषें आएंगी। क्या आप चाहते हैं इब्राहिम की सारी आशीषें? कितने लोग चाहते हैं? कितने लोग चाहते हैं इब्राहिम की सारी आशीषें? मैं जो आपको बता रहा हूं चार चीज, चार चीजें जो मैं आपको बताने वाला हूं, वो चार चीजें अगर आप करेंगे इब्राहिम की सारी आशीषें आपके पास आएंगी। अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें। नंबर वन प्रार्थना, नंबर दो प्रशंसा, नंबर तीन प्रचार, नंबर चार प्रमाण। मेरे संग बोलिएगा, पहला क्या है? Number one, number one, number one, number दो प्रशंसा। किसकी प्रशंसा? नंबर दो प्रशंसा, नंबर तीन प्रचार, नंबर तीन, नंबर चार प्रमाण। प्रमाण यानी कि गवाही, गवाही। ये चार चीजें अगर आप अपने जीवन में रोज करते हैं, मैं आपको चैलेंज करता हूं, अपने आप आपके बंधन टूटेंगे, अपने आप शैतान कमजोर होकर भागेगा।
अपने आप रास्ते खुलेंगे, अपने आप इब्राहिम की आशीषें आपके जीवन में आना शुरू हो जाएंगी। हेलो, आप लोग उत्साहित नहीं हैं, आप लोग भटक रहे हैं। कभी ये करूं, कभी ये करूं, कभी वो करूं, इससे फायदा होगा, उससे फायदा होगा। मैं आपको चैलेंज कहता हूं, किसी से फायदा नहीं होगा। ये चार चीजें अपने जीवन में आप लेके चलिए। चार चीजें, एक मसीह का धर्म है। चार चीजों के अनुसार अपने जीवन को गुजारिए। प्रार्थना, प्रशंसा, प्रचार और प्रमाण। ये चार चीजें अगर आप रोज करते हैं मेरे भाई मेरी बहन, मैं आपको चैलेंज करता हूं, अपने आप वो आशीषें जो परमेश्वर ने दे दी हैं, वो आशीषें जिसके लिए परमेश्वर ने शपथ खाई है, अपनी कसम खाई है, वो आशीषें आपके जीवन में बहने लगेंगी अपने आप। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप इन चार चीजों के साथ अपने जीवन को गुजारिए। तो पहला क्या है? प्रार्थना। प्रेज़ द लॉर्ड। पहला क्या है? अब प्रार्थना हमें कैसे करनी है? नंबर वन, लूका अठारह एक और सात पढ़िए।
फिर उसने उसके विषय में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव न छोड़ना।
नित्य प्रार्थना करना। नंबर वन, नित्य प्रार्थना करना। क्या बोलिए मेरे साथ, बोलिए नित्य, यानी कि रोज रोज हमें प्रार्थना करनी है। हालेलुया। प्रार्थना का मतलब यह नहीं कि आपने संडे के संडे करनी है, पास्टर आए। नित्य रोज प्रार्थना करनी है। मैं जो आपको बता रहा हूं ये गांठ में बांध दीजिए। आप किसी भी समस्या से जूझ रहे हैं, आप किसी भी विपत्ति से जूझ रहे हैं, आपको कोई भी संकट है, आपकी बुद्धि बंद हो गई है, आपके रास्ते बंद हो गए हैं, कोई खुल नहीं रहा है, मैं आपको बोल रहा हूं ये चार चीजें आपके जीवन को बदल देंगी। प्रार्थना, प्रेज द लॉर्ड, कैसे करनी है? नित्य। सातवां, सातवां पढ़िए।
इसलिए क्या परमेश्वर अपने चुने हुओं का न्याय न चुकाएगा, जो रात दिन उसकी दुहाई देते रहते हैं?
हाँ, आमीन। नित्य और रात दिन, रात दिन। आमीन। हमने देखा कि रेवलेशन बारह का दस क्या कहता है कि जो शैतान है, जो दोष लगाने वाला है, वो रात दिन परमेश्वर के सामने आपके लिए दोष लगा रहा है। वो रात दिन काम कर रहा है जो शैतान आपके लिए, आपको बंधन में बांधने के लिए, आपकी रुकावटों को पूरा करने के लिए, आपको तहस नहस करने के लिए, आपको बीमार करने के लिए, आपको कमजोर करने के लिए, आपके विश्वास को आपसे निकालने के लिए रात दिन काम कर रहा है शैतान। अंतिम समय है, रात दिन हमें प्रार्थना करनी है। इसलिए Bible कहती है जो रात दिन प्रार्थना करते हैं परमेश्वर उनको आशीषों की बारिश करता है। रात दिन।
मैं, मैं, मैं आपको सच बताऊं, हमारा जीवन प्रार्थना का होना चाहिए। हमारी सांस लेने में प्रार्थना होनी चाहिए, हमारे उठने बैठने में प्रार्थना होनी चाहिए। Praise the Lord. प्रार्थना में बहुत शक्ति है। आपको पता है प्रेरितों का काम बारह निकालिए, एक्ट्स बारह एक से छह पढ़ेंगे। इसमें प्रार्थना की शक्ति के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हेरोदस के समय में याकूब को हेरोदस ने मरवा दिया था। हेरोदस उस समय का राज्यपाल था। जब पहली सदी की बात हो रही है, पहली सदी में यीशु मसीह के मृत्यु के जी उठने के बाद पहली सदी में जब उसके चेले सुसमाचार सुना रहे थे, तो उस समय जो हेरोदस था उसने यहूदियों को प्रसन्न करने के लिए याकूब को मरवा दिया था और पतरस को कैद कर लिया था। हेलो, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, पतरस को कैद कर लिया था। उस समय क्या किया होता है देखिए, प्रेरित, हाँ,
उस समय हेरोदेस राजा ने कलीसिया के कई व्यक्तियों को सताने के लिए उन पर हाथ डाले।
दुख देने के लिए हाथ डाले। आगे
उसने यूहन्ना के भाई याकूब को तलवार से मरवा डाला।
उसने यूहन्ना के भाई याकूब को तलवार से मारवा दिया, जब्दी के पुत्र की मां। ये जब्दी के पुत्र हैं, ये दोनों जब्दी के पुत्र। याकूब किसका पुत्र था? जब्दी का पुत्र था, बारह में से एक था। हालेलुया। आगे,
जब उसने देखा कि यहूदी लोग इससे आनंदित होते हैं तो उसने पतरस को भी पकड़ लिया।
हाँ। हाँ।
वे दिन अखमीरी रोटी के दिन थे।
हाँ।
उसने उसे पकड़ के बंदीगृह में डाला और चार चार सिपाहियों के चार पहरों में रखा।
हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड। ध्यान दीजिए। हेलो, शैतान किस तरीके से काम कर रहा है। हेरोदस ने पतरस के ऊपर चार चार सैनिकों के ग्रुप बांध दिए थे। क्या पतरस हत्यारा था? क्या पतरस ने कोई आतंकवादी था? क्या किया था उसने? वो क्या कर रहा था? परमेश्वर का सुसमाचार सुना रहा था। Praise the Lord. मैं आपको बता रहा हूं कि शैतान क्या करता है। मैं आपको बता रहा हूं कि शैतान का तरीका क्या है कि पतरस के चारों तरफ सैनिकों का, और उसने उसे पकड़ के बंदी गले में डाला और रखवाली के लिए चार चार सिपाहियों के चार पहरों में रखा। यानी कि हर दो दो घंटे का पहरा, सिपाहियों का पहरा बदलता था कि अलर्ट, सिर्फ पतरस पर, सिर्फ पतरस को देखना है, सिर्फ पतरस पर पहरा है, क्योंकि जैसे शब्द का निकलेगा पतरस को बाहर करके उसको भी मारने वाले थे। हेलो, शैतान ये करता है। हालेलुया। देखिए, चार चार सिपाहियों के चार पहरों में रखा इस मनसा से कि फसह के बाद वो लोगों के सामने लाएगा। पांचवा,
बंदीगृह में पतरस बंद था, परंतु कलीसिया उसके लिए लौ लगाकर प्रार्थ-, परमेश्वर से प्रार्थना कर रही थी।
आमीन।
अब कलीसिया को जैसे ही पता लगा कि साहब याकूब खो गया है, जैसे ही उसे पता लगा कि साहब याकूब को मार दिया है और अब पतरस की बारी है, प्रेज द लॉर्ड, कलीसिया लौ लगाकर प्रार्थना कर रही थी, रात दिन प्रार्थना कर रही थी। वो सब चुने हुए थे, वो सब चुने हुए थे, यीशु मसीह के चुने हुए चेले थे वो। लेकिन धरती पर उस शैतान का कब्जा है। शैतान उस आशीषों को रोक सकता है। आपको पता है, शैतान उन चीजों को रोक सकता है। इसलिए कलीसिया जो है लौ लगाकर दिन रात प्रार्थना कर रही थी, प्रार्थना कर रही थी। और जब लौ लगाकर उसने प्रार्थना की तो परमेश्वर के उत्तर एक स्वर्गदूत के रूप में आया। आगे जल्दी पढ़िए।
जब हेरोदेस उसे लोगों के सामने लाने को था, उसी रात पतरस दो जंजीरों से बंधा हुआ दो सिपाहियों के बीच में सो रहा था।
आप सोचिए कितना इंपॉर्टेंट था। पतरस दो सिपाहियों के बीच में बंदी बनकर सो रहा था। कितनी उस पर पहरा था। चार चार आपने देखा, चार चार सिपाही हर चार घंटे के बाद बदल रहे थे कि कोई चाहिए ना हो, और दो सिपाहियों के बीच में पतरस सो रहा था। यानी कि कितना जरूरी था, यानी कि शैतान कितना डरा हुआ था उससे कि इस पतरस के द्वारा परमेश्वर का राज्य बढ़ने वाला है, इस पतरस को मारो। हेलो, आप जानते हैं, इसलिए आपके जीवन में कभी-कभी परीक्षाएं आती हैं, इसलिए आपके जीवन में कभी-कभी बीमारियां आती हैं, आपके काम बनते हुए बिगड़ जाते हैं, क्योंकि शैतान आपको हताश करना चाहता है, शैतान आपके विश्वास को कमजोर करना चाहता है। जिस तरीके से पतरस को उसने मारने की कोशिश की, याकूब को मार दिया और पतरस को बंदी गृह में डाल दिया। एक एक सैनिक के बीच में पतरस लेटा हुआ है। आप सोचिए, आप मसीह हैं, मैं मसीह हूं। शैतान नहीं चाहता है कि हम अपने हम उसके विरुद्ध प्रार्थना करें। शैतान नहीं चाहता है कि हम परमेश्वर से, परमेश्वर हमारी प्रार्थना सुने। आप उस, उस लौकिक अलौकिक उस आप उस अंधकार की शक्तियों को नहीं जान रहे हैं जो आपके लिए दिन रात काम कर रही हैं। आप बड़े आराम से हैं। इसलिए कई लोग भटक जाते हैं, कई लोग भटक जाते हैं, दूर हो जाते हैं।
क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता शैतान आपको कमजोर कर रहा है। आप नहीं जान रहे हैं, आप नहीं जान रहे हैं शैतान आपको कमजोर कर रहा है। शैतान का काम रात दिन है, आपका काम रात दिन नहीं है। आप संडे संडे बहुत ही बहुत ही संडे को भी जब चर्च आते हैं बहुत ही एहसान करते हैं। आप लोग समझ रहे हैं? शैतान ने, शैतान के लिए पतरस कितना डेंजरस था कि एक एक सिपाहियों के बीच में वो सो रहा है। वो तो आपको स्थिति पतरस की दिख रही है क्योंकि वहां पर लिखा हुआ है, हमारी स्थिति भी वैसे ही है। चारों तरफ हमारे शैतान है, अंधकार की शक्तियां हैं, चारों तरफ अंधकार की शक्तियां हैं जो आपको भरमाती हैं, जो आपको कमजोर करती हैं, जो आपके विश्वास को कमजोर करती हैं, जो आपसे कहती हैं कि चर्च से सब कुछ नहीं होगा, परमेश्वर से सब कुछ नहीं होगा, संसार है, संसार से बांध ले। आपके अंदर अविश्वास पैदा करती हैं। पतरस जंजीरों में था और दो सिपाहियों के बीच में था, दो सिपाहियों के बीच में सो रहा था और पहरेदार बंदी बंदी घर की रखवाली कर रहे थे। यानी कि पता नहीं कितना बड़ा चोर, कितना बड़ा आतंकवादी वहां पर हो। शैतान को आतंकवादियों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हत्यारों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेताओं से कोई प्रॉब्लम नहीं है। शैतान को मसीहों से प्रॉब्लम है, क्योंकि वो जानता है ये जो मसीह है यही मुझे नरक में पहुंचाएगा। वो जानता है, वो जानता है शैतान, इसलिए वो आपके पीछे पड़ा हुआ है और रात दिन, रात दिन। लेकिन हमें क्या करना है? रात दिन प्रार्थना में रहना है। इसलिए मैं आपसे कहता हूं, हर दो घंटे के बाद पंद्रह मिनट प्रार्थना में बैठिए। हर दो घंटे के बाद जब भी रात को उठते हैं बाथरूम के लिए, जब भी आपकी नींद खुलती है, धन्यवाद की प्रार्थना करिए, फिर सो जाइए। प्रार्थना करिए, प्रार्थना करिए, उनके लिए प्रार्थना करिए। चर्च में आते हैं प्रार्थना करिए, लोगों के लिए प्रार्थना करिए, कलीसिया के लिए प्रार्थना करिए, आपके यरूशलेम के लिए प्रार्थना करिए, इज़राइल के लिए प्रार्थना करिए, पासवान के लिए प्रार्थना करिए। कलीसिया लौ लगाकर पतरस के लिए प्रार्थना कर रही थी। मेरी बहन, अगर आप प्रार्थना में नहीं रहेंगे, आप समझ, आप क्या समझते हैं कि मैं उसके लिए प्रार्थना कर रही हूं तो वो बच रहा है? नहीं। आप क्या समझ रहे हैं? आप समझते हैं कि हम प्रार्थना कर रहे हैं और वो भाई बच रहा है? नहीं, आप प्रार्थना कर रहे हैं उस भाई के लिए, वो भाई तो बच ही रहा है, लेकिन आपकी प्रार्थनाएं आपके चारों तरफ बाड़ा बांध रही हैं सुरक्षा का।
हेलो, आपको समझ नहीं आया? आपको समझ नहीं आया? जब हम किसी के लिए प्रार्थना करते हैं ना तो सामने वाला तो बचता है, लेकिन हम, हमारी प्रार्थनाएं हमारे चारों तरफ बाड़ा बांधती हैं। कभी मत सोचिए, प्रार्थना में रहिए। Praise the Lord. अगर आप प्रार्थना करेंगे तो आशीष पाएंगे। और क्या हुआ प्रार्थना का अर्थ? यही बारह का आठ से ग्यारह पढ़िए बेटा।
तब स्वर्गदूत ने उससे कहा, कमर बांध और अपने
आठ से, हाँ, स्वर्गदूत आ गया। कलीसिया ने लौ के संग प्रार्थना की, कौन आ गया?
स्वर्गदूत।
यानी कि आपकी लगातार जो प्रार्थना है, दिन रात की प्रार्थना है, वो परमेश्वर के द्वारा स्वर्गदूतों को भेजकर बताई जाती है। Praise the Lord. आप समझेंगे कि साहब बहुत दिनों से स्वर्गदूत नहीं आया। किसी ना किसी रूप में परमेश्वर काम करता है, किसी ना किसी रूप में परमेश्वर किसी को भेजता है। और आपको पता है कि स्वर्गदूत जो हैं वो हमारी सेवाओं के लिए हैं। हालेलुया। इब्रानियों एक का चौदह पढ़िए।
क्या वे सब सेवा टहल करने वाली आत्माएं नहीं जो उद्धार पाने वालों के लिए सेवा करने को भेजती जा, भेजी जाती है?
हेलो, आप उद्धार पाए हुए हैं? कितने लोग विश्वास करते हैं उद्धार पाए हुए हैं? आप उद्धार पाए हुए हैं? आपके लिए स्वर्ग से आपकी सेवा करने के लिए आत्माएं भेजी जाती हैं। लेकिन वो कब भेजी जाती हैं? जब आप प्रार्थना करते हैं, जब आप प्रार्थना में रहते हैं, जब आप प्रार्थना में अंगीकार करते हैं, जब आप प्रार्थना में अपने जीवन को बिताते हैं, स्वर्ग से आपके लिए आत्माएं आती हैं। और यही चीज उल्टी होती है जब आप प्रार्थना नहीं करते, जब आप परमेश्वर पर भरोसा नहीं करते, जब आप संसार पे भरोसा करते हैं, वो आत्माएं, आप उद्धार प्राप्त हैं, आपका उद्धार हो चुका है, लेकिन आप उनकी सेवा नहीं पाते हैं, आप बुद्धि नहीं पाते हैं, आपकी बुद्धि बंद कर देता है शैतान, क्योंकि आप परमेश्वर पर पहला स्थान नहीं दे रहे हैं। आप समझते हैं मेरी दस हजार की नौकरी मुझे बचा लेगी, आप समझते हैं मेरा बॉस मुझे बचा लेगा। अरे नहीं, मेरा परमेश्वर मुझे बचाने वाला है। मुझे किसी का भरोसा नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ यीशु चाहिए मेरे साथ। मत करिए इस संसार पर भरोसा मत करिए, अपनी दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार की नौकरी पर भरोसा मत करिए। भरोसा करिए तो परमेश्वर पर भरोसा करिए, भरोसा करिए तो यीशु मसीह भरोसा करिए, जो आपके लिए मरा है और मर के जिंदा हो गया है और इस समय दाहिनी ओर परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा हुआ है। जब आप प्रार्थना करेंगे तो यीशु आपके लिए आत्माएं भेजेगा। मत करिए भरोसा संसार पर, संसार कुछ देने वाला नहीं है। काम करिए, जो काम मिला आप काम करिए, ईमानदारी से काम करिए, लेकिन भरोसा उस पर करिए।
Praise the Lord. भरोसा उस पर करिए। और जैसे कलीसिया ने लौ ला के प्रार्थना की, स्वर्गदूत आ गया।
तब स्वर्गदूत ने उससे कहा, कमर बांध और अपने जूते पहन ले।
बोलिए बेटा। स्वर्गदूत ने पतरस से कहा कमर बांध और जूते पहन ले। Praise the Lord, hallelujah. स्वर्गदूत आपको बताता है आपको क्या करना है, परमेश्वर आपको बताता है आपको क्या करना है, कैसे रहना है, किस तरह जीना है, किस तरीके से चलना है। हेलो, आप लोग समझ रहे हैं? कितने लोग समझ रहे हैं? Praise the Lord. आगे बढ़िए बेटा।
उसने वैसा ही किया। फिर उसने उससे कहा, अपना वस्त्र पहनकर मेरे पीछे हो ले।
हाँ, आगे।
वह निकलकर उसके पीछे हो लिया, परंतु यह न जानता था कि जो स्वर्ग, जो कुछ स्वर्गदूत कर रहा है वह सच है, वरन यह समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूँ।
हम्म हम्म हाँ, आगे।
तब वे पहले और दूसरे पहर से निकलकर उस लोहे के फाटक पर पहुंचे जो नगर की ओर है।
हाँ।
वह उनके लिए आप से आप खुल गया और वे निकलकर एक ही गली होकर गए और तुरंत ही स्वर्गदूत उसे छोड़कर चला गया।
हाँ। हाँ।
तब पतरस ने सचेत होकर कहा, अब मैंने सच जान लिया है कि प्रभु ने अपना स्वर्गदूत भेजकर मुझे हेरोदेस के हाथ से छुड़ा लिया और यहूदियों की सारी आशा तोड़ दी है।
Praise the Lord, hallelujah. पतरस ने जान लिया। आप कब जानते हैं कि परमेश्वर आपकी सहायता कर रहा है? जब आप प्रार्थना में रहते हैं। जब आप प्रार्थना में रहते हैं। दो सिपाही पतरस के दाएं थे, बाएं थे। चार सिपाही चारों चौबीसों घंटे, चार चार घंटे की ड्यूटी बदलकर उसको घेरे हुए थे, और पतरस शांति से था। लौ लगाकर कलीसिया प्रार्थना कर रही थी, पतरस प्रार्थना कर रहा था। वो जानता था कि परमेश्वर अपनी आत्मा को भेजेगा, परमेश्वर छुटकारा देगा। जब आप प्रार्थना में होते हैं मेरे भाई, तब आप जानते हैं। जब आप प्रार्थना में होते हैं तब आप परमेश्वर की शक्ति को पहचानते हैं। जब आप प्रार्थना में होते हैं तो आप जानते हैं कि परमेश्वर क्या करने वाला है। जब आप प्रार्थना में होते हैं तो आप अपनी शांति को महसूस करते हैं। जब आप प्रार्थना में होते हैं तो परमेश्वर के आनंद को महसूस करते हैं। जब आप प्रार्थना में होते हैं तो परमेश्वर का सामर्थ्य आपके जीवन में काम करता है। प्रार्थना ये पहला अस्त्र है, ये आक्रमण का है। मैं आपको जो भी चीजें बता रहा हूं, चार आक्रमण की चीजें बता रहा हूं कि हमें शैतान के ऊपर कैसे आक्रमण करना है। हम नहीं जानते कि वो क्या करने वाला है। Bible नहीं बताती है कि शैतान कौन सी चालें चलता है।
शैतान आपको किस तरीके से कमजोर कर रहा है Bible नहीं बताती है। Bible नहीं बताती है कि शैतान ने कैसे आपको षड्यंत्र रचा है, Bible नहीं बताती है। Bible बताती है कि आपको कैसे आक्रमण करना है उस पर। Praise the Lord. आपको उस पर आक्रमण करना है जो आपको नहीं दिखता है। आपको उस पर आक्रमण करना है जो आपके विरुद्ध है। आपको उस पर आक्रमण करना है जो अंधकार की शक्तियां हैं। आपको उस पर आक्रमण करना है जो स्वर्गीय स्थानों में बैठा हुआ है। और मैं आपको बता दूं, शैतान का राज्य बहुत सुगठित है। He is a planner. वो आज से प्लान नहीं कर रहा है, हजारों साल से प्लान कर रहा है। आप जैसे और मुझ जैसे हजारों लोग उसके सामने से आए, हमसे बहुत अच्छे प्रार्थना करने वाले भी चले गए जो आज स्वर्ग में हैं। वो जानता है कि हमको कैसे डील करना है। इसलिए हमें रात दिन प्रार्थना में बिताते हुए शैतान को, शैतान का सामना करना है। Praise the Lord. तो पहला पहली चीज क्या हुई? प्रार्थना, कि हमें प्रार्थना दिन रात करनी है। दूसरी चीज है प्रशंसा। किसकी प्रशंसा? निर्गमन पंद्रह दस और ग्यारह। किसकी प्रशंसा? उसकी प्रशंसा जिसने आपको जन्म दिया। मैंने दो हफ्ते पहले आपको बताया था कि क्रूस से आपको क्या मिला है। क्रूस से आपको क्या मिला है? क्रूस से दो हफ्ते पहले मैंने आपको बताया था क्रूस से आपको चार चीजें मिली हैं। किसी को याद है? किसी को याद है क्रूस से आपको चार चीजें मिली हैं? आपको पापों शापों से मुक्ति मिली है। दूसरी, पवित्र आत्मा आपको मिली है। तीसरी, नई सृष्टि में आपको, आपको ज-, आपको नई सृष्टि में बनाया है। चौथी, उसने आपको अपना पुत्र बनाया है। Praise the Lord. ये चार चीजें आपको क्रूस से मिली है। हालेलुया। आपको इन चार चीजों को अपनाना है। जो आपको क्रूस से मिला है उसके साथ आपको जीवन को जीना है। जिस दिन जब आप उन चारों चीजों के संग जीवन को जिएंगे, और ये चार चीजें जो मैं आज आपको बता रहा हूं आप करेंगे, इब्राहिम की सारी आशीषें आपके जीवन में आएंगी। इब्राहिम की सारी आशीषें मैं आपको चैलेंज करता हूं। आप दुख में होंगे, आप दिक्कत में होंगे अपनी गलती से। परमेश्वर ने हजारों साल पहले इब्राहिम के द्वारा आपको आशीष दे दी है कि मैं निश्चय ही तुझे बढ़ाऊंगा, मैं निश्चय ही तुझे आशीष दूंगा। वो अपनी शपथ खाकर बोल चुका है।
अब वो आशीषें हमारे जीवन में क्यों नहीं आ रही हैं? क्योंकि हम उस तरीके से जीवन नहीं बता रहे हैं जो शैतान के गढ़ों को ध्वस्त कर दे। Praise the Lord. तो पहला क्या है? प्रार्थना। दूसरा क्या है? प्रशंसा। हमें परमेश्वर की प्रशंसा करनी है हर पल। धन्यवाद के समय हमें प्रशंसा करनी है। धन्यवाद परमेश्वर की तूने मुझे बचाया, धन्यवाद तूने आशीष दी, धन्यवाद तूने मुझे पापों शापों से मुक्त किया, अपना पुत्र बनाया, अपनी आत्मा दी, नई सृष्टि में रचाए। धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। जब हम धन्यवाद के संग उसकी प्रशंसा करेंगे, उसकी महानता का प्रशंसा करेंगे, जब हम मुश्किल में होंगे और रोज अपने घर से निकलते हुए, अपने काम पर आप जाते हुए, जब आप ऊंची आवाज में बोलकर उसकी प्रशंसा करेंगे कि यीशु तो महान है, यीशु तो अनंत काल का जीवन है, यीशु तो उद्धार करता है, यीशु तो चंगाई दाता है, यीशु तो देने वाला है, यीशु तो मेरे साथ है। हालेलुया। जब आप प्रशंसा करेंगे, मैं आपको सच कह रहा हूं, आपके आसपास जितने भी शैतानी नेगेटिव चीजें हैं वो सब निकलनी शुरू हो जाएंगी, वो सारे बंधन टूटने शुरू हो जाएंगे। हालेलुया। मूसा जब इजरायलियों को लेकर मिस्र से निकला और जब लाल समुद्र पार करने के बाद वो लाल समुद्र से पार हो गए, जब उसने देखा कि जो मिस्री थे वो सब मारे गए हैं, तो अगर आप पढ़ेंगे निर्गमन की पुस्तक तो पंद्रहवां अध्याय आप पढ़ेंगे तो उसने वो पंद्रहवां अध्याय प्रशंसा करते हुए बिताया। वो नाचते गाते रहे और परमेश्वर की प्रशंसा करते रहे। हालेलुया। पढ़िए बेटा दस और ग्यारह क्या है।
तूने अपने श्वास का पवन चलाया,
तूने अपने श्वास का कवर चलाया, हाँ पवन चलाया, तब समुद्र ने उनको ढांप लिया।
तब समुद्र ने उनको ढांप लिया।
हालेलुया। किसकी बात कर रहे हैं? मिस्र की बात कर रहे हैं। हम तो निकल आए। Praise the Lord. मेरे भाई मेरी बहन, उस जीवन को जीना सीखिए। जो आशीष आपको मिला है, जो छुटकारा आपको मिला है, वो देखिए, रोज देखिए कि किस तरीके से हम क्या थे, हम क्या पापी थे, हम कितने गुनहगार थे, हम व्यभिचारी थे, हम हत्यारे थे, लेकिन तू किस तरीके से हमें लेकर आ गया, तू किस तरीके से तूने हमें दलदल से निकाला, दलदल की कीचड़ से निकाल कर तूने हमें चट्टान पर बैठा दिया है। धन्यवाद, धन्यवाद। रोज महसूस करिए, अंगीकार करिए, उसकी प्रशंसा करिए। हालेलुया। मैं सच कह रहा हूं मेरे भाई, अपने आप से बात करिए, अपने भाई को बताइए, अपनी बहन को बताइए, अपनी पत्नी को बताइए, बताइए कि वो कितना महान है, बताइए कि पहले आप क्या थे, एहसास कराइए कि मैं अब क्या हूं, प्रशंसा करिए उसकी। हालेलुया। आगे,
वे महाजल राशि में सीसे के समान डूब गए।
हाँ,
हे यहोवा, देवताओं में तेरे तुल्य कौन है?
देवताओं में तेरे तुल्य कौन है? कौन है? तू सर्वज्ञानी है, तू सर्वश्रेष्ठ है। Praise the Lord. कौन है जो देवताओं में तेरे तुल्य है? अगर कोई धरती वाले चुनते हैं, धरती वाले किसी को मानते हैं, तो तेरे सामने कोई नहीं है। हालेलुया।
तू तो पवित्रता के कारण महाप्रतापी और अपनी स्तुति करने वालों के भय के योग्य और आश्चर्य कर्म का करता है।
हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। अंगीकार करिए कि तू कौन है, तू कौन है, तेरा नाम कौन है, तू कितना सर्वशक्तिमान है, तू ज्ञानी है। हालेलुया, तू कौन है। तो हमें क्या करना है? दूसरा, प्रशंसा करनी है। लोग प्रशंसा करना भूल जाते हैं। आपकी कोई प्रशंसा नहीं करे तो आपको गुस्सा आ जाता है, आपको गुस्सा आता है, अरे अच्छा कल तो मैंने आपका साथ दिया था और आज आप याद भी नहीं कर रहे हैं। आता था क्या? आता है गुस्सा? आता है। हालेलुया। क्या बोलता है मूसा? क्या बोलता है मूसा? हे यहोवा, देवताओं में तेरे तुल्य कौन है? तू तो पवित्रता के कारण महाप्रतापी है और तेरी अपनी स्तुति करने वालों के भय के योग्य और आश्चर्य कर्म का करता है तू। क्योंकि उसने देखा है, मूसा ने देखा है चमत्कार। मूसा ने देखा है कि कैसे विपत्तियों के साथ परमेश्वर मिस्र से इजरायलियों को छुड़ाकर लेकर आया, समुद्र को दो भागों में बांट दिया, रात को आग का खंबा और दिन में बादल का खंबा लेकर परमेश्वर कैसे 25 लाख लोगों को लेकर आया, उसने देखा है। क्या आपने अपने जीवन को देखा है? क्या आपने अपने जीवन को देखा है? क्या आप अपने, क्या आपने अपने जीवन में परिवर्तन को देखा है? कितनों ने देखा है? कितने अपने जीवन में परिवर्तन को देखते हैं? हेलो, यहां जो बैठे हुए हैं कितने जीवन अपने जीवन में परिवर्तन को देखते हैं कि यस मैं पहले क्या था और आज क्या हूं? हालेलुया। रोज देखिए, रोज देखिए अपने जीवन के परिवर्तन को, रोज महसूस करिए और धन्यवाद दिल से उसका धन्यवाद देते रहिए कि हम क्या थे और क्या तूने हमें बना दिया, हम क्या थे और तूने क्या हमें दे दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। उसका रोज धन्यवाद दीजिए, उसकी रोज प्रशंसा करिए। आप जैसी प्रशंसा करेंगे मेरे भाई मेरी बहन, मैं आपको चैलेंज करता हूं, शैतान के जितने भी गढ़ हैं वो ध्वस्त हो जाएंगे, शैतान की सारी योजनाएं ध्वस्त हो जाएंगी। प्रशंसा करिए जो आपके जीवन में परमेश्वर ने किया है। तीसरा, प्रचार। प्रेज़ द लॉर्ड। प्रचार ये मसीहों का अस्त्र शस्त्र है, ये मसीहों का आक्रमण के लिए अस्त्र है प्रचार करना। आप प्रचार समझते हैं सिर्फ पास्टर ही प्रचार कर सकते हैं, नहीं। प्रचार में क्या शक्ति है? जब आपका, जब परमेश्वर का वचन आपके मुंह से निकलता है तो वो क्या करता है? यशायाह 55 का 11 पढ़िए।
यशायाह पचपन का ग्यारह।
उसी प्रकार से मेरा वचन भी होगा जो मेरे मुख से निकलता है, वह व्यर्थ ठहर कर मेरे पास न लौटेगा, परंतु जो मेरी इच्छा है उसे वहाँ पूरा करेगा।
प्रेज़ द लॉर्ड। परमेश्वर क्या कहता है? मेरा वचन जो मेरे मुख से निकलता है, जिस तरीके से बारिश होती है ना, दसवां पढ़ लो, दसवां, इसका दसवां भी पढ़ो।
जिस प्रकार से वर्षा और हिम आकाश से गिरते हैं
जिस प्रकार से बारिश आकाश से गिरती है
और वहां यो ही लौट नहीं जाते।
और वहां व्यर्थ ही लौट नहीं जाती है, वो सिंचाई करती है। जहां बारिश गिरती है वो भूमि जोतने के काम आ जाती है, वो सिंचाई करती है उस भूमि को। हालेलुया। उसी तरीके से परमेश्वर कहता है मेरा वचन है, जब मेरा वचन मुंह से निकलता है तो वो काम करता है। जब आप परमेश्वर का वचन बोलते हैं तो वो बिना काम करे वापस नहीं आता है। प्रेज़ द लॉर्ड। परमेश्वर का वचन बिना काम किए नहीं आता है। इसलिए आप रोज एक वचन बोलें, रोज वचन के द्वारा अपने जीवन को बिताएं, क्योंकि यिर्मयाह तेईस का उनतीस क्या कहता है कि मेरा वचन आग है। प्रेज़ द लॉर्ड। यिर्मयाह तेईस का उनतीस, यिर्मयाह तेईस का उनतीस क्या कहता है कि मेरा वचन आग है।
आग।
प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया।
यहोवा की यह भी वाणी है, क्या मेरा वचन आग सा नहीं?
हाँ, क्या मेरा वचन आग सा नहीं है? फिर क्या वो ऐसा हथौड़ा नहीं जो पत्थर को फोड़ दे? मेरा वचन पत्थर को फोड़ सकता है। मेरा वचन आपकी विपत्ति की चट्टान को फोड़ सकता है। मेरा वचन आपके रास्ते से दुख को निकाल सकता है। मेरे वचन में वो ताकत है, परमेश्वर के वचन में वो ताकत है। इसलिए हमें रोज प्रचार करना है, हमें रोज वचनों को बोलना है। जब आप रोज वचनों को बोलेंगे, जब आप रोज प्रतिज्ञा के वचनों को बोलेंगे, जब आप रोज परमेश्वर के वचन को अपने मुंह से निकालेंगे, वो काम करेगा, वो काम करेगा। और शैतान की जितनी भी, जितनी भी योजनाएं हैं आपके विरुद्ध वो तोड़ेगा और आपके जीवन में, आपके जीवन में इब्राहिम की आशीषें आने शुरू हो जाएंगी। आपके जीवन में इब्राहिम की आशीषें आनी शुरू हो जाएंगी। Are you getting me? आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? हेलो, इब्रानियों चार का बारह, इब्रानियों चार का बारह, इब्रानियों का लेखक कहता है पौलुस कि जो वचन है वो दो धारी तलवार है।
क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दो धारी तलवार से भी बहुत चोखा है, और प्राण और आत्मा को और गांठ गांठ और गूदे गूदे को अलग करके आर पार छेदता और मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है।
इसको मत दो ना, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित है और प्रबल है।
जब उसके मुख से निकलता है वचन, वो जीवित है और प्रबल है, जिसमें शक्ति है। हालेलुया। और वो एक दो धारी तलवार से भी बहुत चोखा है, बहुत शार्प है परमेश्वर का वचन। जब आप उसको अपने अंदर ले गए ना, तो वो गूदे गूदे को, क्या लिखा हुआ है कि वो जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गूदे गूदे को अलग करता है। Praise the Lord. कब अलग करता है? जब वो वचन आपके गूदे तक पहुंचता है। प्रॉब्लम क्या हो रही है कि वचन आपके जीवन में क्यों नहीं काम कर रहा है? वचन आपके जीवन में क्यों नहीं, आपके गूदे गूदे को अलग क्यों नहीं कर रहा है? जानना चाहते हैं आप? परमेश्वर का वचन जो कि शक्तिशाली है, दो धारी तलवार है, चोखा है, और वो आपके गूदे गूदे को आर पार कर सकता है। ध्यान से सुनो अभी। लेकिन वो आपके गूदे गूदे को क्यों नहीं भेद रहा है? क्योंकि परमेश्वर का वचन आपके गूदे तक पहुंच ही नहीं रहा है। परमेश्वर का वचन आपका इस कान से निकल जाता है और उस कान से निकल जाता है, आप उसको अंदर ले ही नहीं रहे हैं। जिस दिन आपने परमेश्वर का वचन अंदर लेना शुरू कर दिया, वो आपके अंदर आपके गूदे गूदे को अलग करेगा। वो बताएगा जीवन क्या है और आपका स्वरूप बदल जाएगा, आपका सोचना बदल जाएगा, आपका दुनिया को देखना बदल जाएगा, आपका नजरिया बदल जाएगा, आपका स्वभाव बदल जाएगा। जिस दिन परमेश्वर का वचन आपके अंदर गूदे में गया, क्योंकि आपका परमेश्वर का वचन आप कलीसिया में आते हैं, परमेश्वर का वचन यहां से लेते हैं और यहां से आप निकाल देते हैं, इसलिए वो आपके अंदर जा ही नहीं रहा है, इसलिए वो आपके आपको भेज नहीं रहा है, इसलिए वो आप सच नहीं जान पा रहे हैं। एक तो लेट आते हैं आप, साढ़े नौ की सभा में साढ़े दस ग्यारह बजे आ रहे हैं आप आराम से। आप कहते हैं परमेश्वर इंतजार करेगा हमारा, वचन इंतजार करेगा परमेश्वर। आप बहुत गलत सोचते हैं। ऐसे नहीं मिलता परमेश्वर, ऐसे उसका वचन काम नहीं करता है। साढ़े नौ बजे की सभा, आप नौ बजे आइए, घुटने टेक के प्रार्थना करिए। ऐसे नहीं मिलता है मेरे भाई, ऐसे प्रभु नहीं मिलता है। मेरे पास पैसे नहीं होते थे, पैदल जाता था मैं, पांच किलोमीटर दूर था मेरा चर्च, मेरे जूते फटे होते थे और मेरी पत्नी बैठी हुई है, उससे पूछ लो, मैं घुटनों पे रहता था, घुटनों पे नीचे आकर उसको बोलता था कि बच्चे को दूर रखना मुझसे, इस एक डेढ़ घंटा मुझसे बात नहीं करे। घुटने पे आकर रोता था, मुझे समझ नहीं आता था, मैं मांगता था।
घर से निकलते समय प्रार्थना करता था कि प्रभु आज मुझसे बात करना, आज जो पास्टर मुझे बताएं, अपने मुंह से बोले, वो मुझे समझ में आए। तड़पता था मैं। ऐसे नहीं आता, ऐसे नहीं प्रभु मिलता है। साढ़े नौ बजे की सभा में आप ग्यारह बजे आ रहे हैं, साढ़े दस बजे आ रहे हैं, किसके लिए? आपको लगता है कि मैं पास्टर पर एहसान कर रहा हूं चर्च पर? आप बहुत गलत। पहले आइए घुटने पे प्रार्थना करिए, जो आने वाले हैं उनके लिए प्रार्थना करिए, कलीसिया के लिए प्रार्थना करिए, आपका जीवन बदल जाएगा। एक दिन आप प्रभु को सही तरीके से नहीं देते हैं, वो भी ईमानदारी के साथ नहीं देते एक दिन कि चलो आज संडे का दिन पूरी तरह प्रभु को दूं, नहीं तो आप जीवन क्या देंगे? अगर आप एक दिन प्रभु को सही तरीके से नहीं दे सकते हैं तो आप अपना जीवन क्या देंगे? आप बोल रहे हैं मैंने जीवन दे दिया, अरे नहीं, झूठ बोलते हैं आप, इसलिए आपके जीवन में काम नहीं हो रहा है। अगर आप एक दिन प्रभु को नहीं दे सकते ईमानदारी से, कुछ घंटे अगर आप ईमानदारी से प्रभु को नहीं दे सकते हैं तो आप जीवन क्या देंगे? आप क्या उम्मीद करते हैं प्रभु से? नहीं दे सकते हैं आप, और ना ही आप उम्मीद रखिए कि प्रभु आपको कुछ देगा। जितना दे रहा धन्यवाद दीजिए प्रभु को कि उतना आपको खाने को मिल रहा है। कि दो धारी तलवार है, उसका जीवित वचन जब वो आपके अंदर जाता है ना, मैं गवाह हूं, आपके गूदे गूदे को अलग कर देता है। आप पाप सुनने से डरेंगे, आप बोलने से डरेंगे कि नहीं यार नहीं, मैं जानता हूं कि मेरा परमेश्वर पाप के विरुद्ध है, मेरा परमेश्वर पाप बर्दाश्त नहीं कर सकता, नहीं मुझे नहीं करना है। आप कोई भी गलत बात अपने मुंह से निकालने से डरेंगे क्योंकि उस वचन ने आपके गूदे गूदे को भेद दिया है। इसलिए मेरे भाई, हमें रोज उस वचन को अपने मुंह से निकालना है जिसने हमारे गूदे गूदे को भेदा हुआ है, ताकि दूसरे भाई दूसरी बहन के जीवन में परमेश्वर का आशीष मिले। और जिस दिन आप प्रचार करने लगेंगे रोज, आप समझते हैं कि आप कलीसिया के लिए प्रचार कर रहे हैं, आप गलत सोच रहे हैं। क्यों आप बंधन में हैं? क्यों आपके बच्चे अभी तक कलीसिया में नहीं आ रहे हैं? क्योंकि आप पूरी तरीके से खुद कलीसिया में नहीं है। क्यों प्रॉब्लम है आपको?
क्योंकि वो वचन जो दो धारी है वो आपके अंदर जाकर गूदे गूदे को भेदा नहीं है उसने, इसलिए आपको चार पैसों की वैल्यू ज्यादा है। इस संडे को पैसा कमा लूंगा चार पैसे, वो आपको ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। नहीं मेरे भाई, परमेश्वर के वचन से कीमती कुछ नहीं है। इसलिए क्या लिखा हुआ है? इंसान रोटी से नहीं लेकिन परमेश्वर के मुख से निकले हुए वचनों से जीवित रहेगा। वचन कहता है, इसलिए उस वचन का प्रयोग करिए। तो क्या तीन चीजें हमने सीखी? प्रार्थना, दूसरी प्रशंसा, तीसरी प्रचार, चौथा गवाही, प्रमाण। हालेलुया। गवाही क्या है? हालेलुया। एक्ट्स एक का आठ, परमेश्वर क्या चाहता है? परमेश्वर ने आपको क्यों चुना है? परमेश्वर ने आपको क्यों चुना है? परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ्य पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होगे। किसके लिए चुना परमेश्वर ने आपको? हेलो, बात करिए, किस लिए चुना परमेश्वर ने आपको?
गवाह के,
आवाज करिए, किस लिए चुना है?
गवाह के लिए।
आप गवाह होंगे। आपको गवाह के रूप में चुना है। क्या आप दूसरों के लिए गवाह हैं? क्या आप दूसरों के लिए गवाह हैं? परमेश्वर ने कहा है कि तुम मेरे गवाह होगे। वो चाहता है कि तुम मेरे गवाह हो। यशायाह 43 का 10, यशायाह 43 का 10,
यहोवा की यह वाणी है, तुम मेरे साक्षी हो
यहोवा की ये वाणी है, तुम मेरे साक्षी रहो, तुम मेरे गवाह हो और,
और मेरे दास हो और मेरे दास हो।
और मेरे दास हो। गवाह जो है वो जानता है कि मैं कौन हूं। गवाह जो है, क्यों उसने गवाह कहा? क्यों वो आपको गवाह बनाना चाहता है? गवाह जो है वो जानता है कि परमेश्वर कौन है, वो जिसकी गवाही दे रहा है वो कौन है। क्या आप हर एक की गवाही दे सकते हैं? क्या आप हर एक की गवाही दे सकते हैं? नहीं। जिसको आप नहीं जानते उसकी गवाही दे सकते हैं? आप अपने पति के लिए गवाह हो सकती हैं कि मेरे पति का नाम ये है और मेरा पति ये है और मेरा पति मुझे बहुत प्यार करता है, क्योंकि आप पति को जान गई हैं। आप अपने पिता की गवाही दे सकती हैं, मेरा पिता ये है, मेरी माँ ये है। सब लोग बोलते हैं ना, मेरी माँ से बढ़कर कोई नहीं है, सबके लिए आपकी माँ जो है वो बहुत अच्छी है, मेरी माँ बहुत अच्छी है, अब सब लोग बोलते हैं मेरा पिता बहुत अच्छा है। आप अपने माता पिता के गवाह कैसे अच्छे हैं? क्योंकि आपने बचपन से अपने माँ बाप को देखा है, आपने महसूस किया है, आपने समझा है, आपके रग रग में आपके माँ बाप हैं। इसलिए अगर कोई बुरा बोलता है अपनी माँ, आपकी माँ के लिए, आपके बाप के लिए, तो आपको बुरा लगता है। हेलो, परमेश्वर चाहता है कि हम उसके गवाह बने ताकि हम उसको जानकर रिप्रेजेंट करें। क्या लिखा हुआ? आप आगे बढ़िए। हम उसके गवाह हैं, हम उसके दास हैं।
जिन्हें मैंने
दोबारा पढ़ो।
यहोवा की यह वाणी है, तुम मेरे साक्षी हो और मेरे दास हो, जिन्हें मैंने इसलिए चुना है कि समझ कर मेरी प्रतीति करो।
हाँ। हाँ, समझ कर मेरी प्रतीति करो, समझ कर मुझसे प्यार करो। इसलिए उसने आपको क्या बनाया है? गवाह। दूसरा कुरिन्थियन पांच का बीस, उसने आपको अपना राजदूत बनाया है। Praise the Lord. बोलिए मैं परमेश्वर का गवाह हूं। जोर से बोलिए मैं परमेश्वर का गवाह हूं। अब आपको गवाह के रूप में अपने जीवन को गुजारना है। आप में यीशु दिखना चाहिए, आप में यीशु का स्वभाव होना चाहिए। आप जो बोलेंगे यीशु सत्य है, आपको सत्य बोलना है। आपके अंदर से अगर झूठ निकलता है तो आप उसके गवाह नहीं है। आप अगर झूठ बोलते हैं और कहते हैं यीशु सच्चा है, तो क्या आप गवाह हैं? अगर कोई आपको गाली देता है और आप भी उसे गाली देते हैं, तो क्या आप यीशु के गवाह हैं? नहीं है। यीशु को कौन गवाह है? जो यीशु की तरह जीवन बिताए। Praise the Lord. आप में अगर यीशु नहीं है तो आप यीशु के गवाह नहीं है। इसलिए वो बोलता है कि मैंने तुमको क्यों चुना है? क्या कि तुम मेरे गवाह हो। और क्या लिखा हुआ प्रेरितों के काम एक का आठ में कि सामरिया पृथ्वी के छोर तक तुम मेरे गवाह रहो। हमें लोगों के सामने उसके गवाह बनकर रिप्रेजेंट करना है। ये चौथा पॉइंट है, मैं आपको सच बता रहा हूं। परमेश्वर ने मुझे अद्भुत तरीके से ये वचन दिया है। मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये चारों पॉइंट्स आप अपने जीवन में यूज करेंगे, आप देखेंगे कि, कि इब्राहिम की आशीषें आपके जीवन में काम करनी शुरू हो गई हैं।
ये चार चीजें। नंबर दो, नंबर पहला प्रार्थना, नंबर दो प्रशंसा, नंबर तीन प्रचार, चौथा प्रमाण, गवाह, कि मैं उसका गवाह हूं। और परमेश्वर क्या कहता है कि मैंने तुमको गवाह इसलिए बनाया है ताकि तुम समझ कर मुझसे प्यार करो। ऐसे ही मत आओ कलीसिया में। आज यहां आ गए, कल वहां चले गए, कल वहां चले गए, कल उसको पूछ लिया, नहीं भैया कुछ नहीं होने वाला। आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। अगर आपने उसको नहीं समझा है, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। और अगर आपने उसको समझ लिया है तो मेरे भाई आप कलीसिया के बिना जी नहीं सकते। आप अगर कलीसिया के बिना जी रहे हैं, इसका मतलब आपने उसको नहीं समझा है, नहीं समझा है। मेरी बीमारी, मेरी कमजोरी, आज ये नहीं है, आज वो नहीं है, आज बारिश है, आज तूफान है, आज इसलिए कलीसिया नहीं आ रहा हूं। आपने यीशु को नहीं समझा है, नहीं समझा है आप। हाँ, चैलेंज करता हूं, नहीं समझा आपने, नहीं समझा है, नहीं समझा है। क्या हम बीमार नहीं पड़ते क्या? क्या हमें तकलीफ नहीं होती क्या? मैं तो पचास पास्टर्स को बुला सकता हूं, किसी को भी आराम कर सकता हूं, लेकिन नहीं, मुझे गवाह बनना है। मुझे परमेश्वर को बताना है कि मैं उसका गवाह हूं। मेरे हर काम से उसकी गवाही दिखाई दे, मेरे हर काम में यीशु दिखाई दे, मेरे बोलने में, मेरे चलने में, मेरे बैठने में, मेरे उठने में, चाहे मैं घर में रहूं या घर के बाहर रहूं, मुझमें यीशु दिखना चाहिए, तब मैं उसका गवाह हूं। Praise the Lord. और यही कहा था पहला कुरिन्थियन ग्यारह का छब्बीस में, क्या कहा था परमेश्वर ने? सोचिए आप, पहला कुरिन्थियन ग्यारह का छब्बीस।
क्योंकि जब कभी तुम यह रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभु की मृत्यु को जब तक वह ना आए प्रचार करते हो।
आमीन। प्रभु भोज क्या, क्या है? प्रभु भोज क्या बताता है? एकता के बारे में। प्रभु भोज क्या बताता है? कि आप उसके गवाह ठहरे हैं। प्रभु भोज क्या बताता है? कि जब तक वो ना आ जाए आपको उसकी मौत का प्रचार करना है। कैसे? एक गवाह के रूप में।
जब तक उसकी मौत आप में नहीं दिखेगी, आप किसी को जीवन दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। हेलो, एक वचन मैं आपको दिखाना चाहता हूं। वो क्या कहता है, गलातियों दो का बीस, कि मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूं, अब मैं जीवित नहीं रहा, परंतु मसीह मुझ में जीवित है। Praise the Lord. मसीह मुझ में जीवित है, मैं मर चुका हूं। आप सच्चे गवाह तब होंगे जब आप अपनी आइडेंटिफिकेशन को खो देंगे और जब यीशु की आइडेंटिफिकेशन को आप लेके चलेंगे। पौलुस कहता है कि मैं अब जीवित नहीं रहा, मसीह मुझ में जीवित है। पूरा बड़ो बेटे गलतियों का दो का बीस।
मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ,
मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूं,
अब मैं जीवित न रहा,
अब मैं जीवित नहीं हूं,
पर मसीह मुझ में जीवित है।
पर मसीह मुझ में जीवित है। आगे,
और मैं शरीर में अब जो जीवित हूँ तो केवल उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है।
हाँ हाँ, आमीन। यानी कि मैं गवाह हूं। अब मैं अगर धरती पर जीवित हूं तो मैं उस विश्वास के संग जीवित हूं जो परमेश्वर का मुझ पर है, जो यीशु का विश्वास मुझ पर है। इस, इस विश्वास को लेकर मैं जीवित हूं, यानी कि मैं यीशु का गवाह हूं। हेलो, समझिए आप लोग, मैं कौन हूं? यीशु का गवाह। तो ये चार चीजें हैं मेरे भाई मेरी बहन। अगर चार चीजें मैं आपको चैलेंज करता हूं, इन चार चीजों को आप रोज उपयोग करेंगे। प्लीज, मैं आपको सुसमाचार सुनाने के लिए नहीं कह रहा हूं। मैं जब भी आपको सुसमाचार सुनाने के लिए सम-, कहता हूं तो आप कहते हैं देखो पास्टर चाहता है कलीसिया बढ़े। कलीसिया परमेश्वर बढ़ाता है और मेरा कलीसिया बढ़ेगा ही बढ़ेगा। मेरी इच्छा क्या है कि जितने भाई बहन हमारे कलीसिया में आते हैं वो सब आत्मिक मजबूती से बढ़ जाएं। इसलिए आप किसी के पास मत जाइए। मैंने अपने लीडर्स को बोला है, आप किसी के पास मत जाइए सुसमाचार सुनाने, लेकिन जो बहनें हैं जो हमारे चर्च में आती हैं उनके घर में जाइए, उनको मजबूत करिए, वो कैसे जीवन जीते हैं उनको मजबूत करिए, उनको प्रचार करिए, उनको अपनी गवाही बताइए, उनके संग प्रार्थना करिए, उनके संग प्रशंसा करिए, उनके संग स्तुति करिए। जाइए, अपना समय निकालिए। इब्राहिम की आशीषें आपका इंतजार कर रही हैं, बता रहा हूं मैं।
मैं यही करता हूं और कुछ नहीं करता हूं। मेरा यही काम है, मेरा यही काम है, प्रभु की स्तुति, प्रभु की प्रशंसा, प्रार्थना, प्रचार और प्रमाण। मैं अंगीकार करता हूं कि मैं यीशु मसीह का चुना हुआ दास हूं। ये चार चीजें अगर आप रोज करेंगे, रोज, सबको समझ में आया कि नहीं आया? सबको समझ में आया? बहनों को समझ नहीं आया क्या? सबको समझ में आया? आप करेंगे रोज? मैं आपको चैलेंज करता हूं, कुछ ही समय में आप मुझे गवाही देंगे यहां पर कि जब से हमने ये करना शुरू किया है हमारा जीवन बदल गया है, हमारे घर से बीमारियां निकल गई हैं। समझ गए? मैं आपसे निवेदन करता हूं, क्योंकि आप लोग मेरे परिवार का हिस्सा हो, आप इस कलीसिया के अंग हो। अगर आप नहीं समझोगे तो आप अपनी आशीषों को खो रहे हो। परमेश्वर को दुख होता है कि मेरा बेटा जिसको मैंने इब्राहिम की आशीषें दे दी, जिसको मैंने इतना सब कुछ दे दिया, जिसके लिए मैंने अपने इकलौते पुत्र को मार दिया, बलिदान कर दिया, वो अभी तक दुखी है, वो अभी तक दुखी है। आपको बुरा लगता है ना? आप जब प्रार्थना करते हैं, कभी ना कभी आपके अंदर आता होगा, अरे मैं प्रार्थना कर रही हूं, प्रभु मेरी सुन नहीं रहा, मुझे नौकरी नहीं मिल रही, अभी भी राशन की प्रॉब्लम है, अभी भी ये प्रॉब्लम है, अभी भी वो प्रॉब्लम है। होता है कि नहीं होता है? किसका, इसका कौन कारण है? आप। आप दरवाजा ही नहीं खोल रहे हैं उन आशीषों के लिए, क्योंकि शैतान ने बंद कर रखा है। ये चार चीजें आपका दरवाजा खोल देंगी, आपको समझ नहीं आएगा कि आशीषें कैसे आने लगी, आपके घर में बरकत होने लगी। हेलो, कितने लोग समझे? कितने लोग दिल से समझे? मैंने इतनी मेहनत की है, प्लीज इन वचनों को अपने अंदर उतारिए। मैं चाहता हूं मेरे हर बच्चे का, हर भाई बहन का जीवन बदल जाए। जो सुन रहे हैं उनके लिए भी मैं बता रहा हूं कि प्लीज इन वचनों को, इन चार चीजों को अपने जीवन में उतारिए। परमेश्वर आपको अद्भुत आशीष देगा। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा है। Hallelujah, praise the Lord. God bless you, God bless you, God bless you. Hallelujah.